नमस्कार दोस्तों, EDUCATION NIKETAN के नए वीडियो में आपका स्वागत है। मेरा नाम वंदना तिवारी है और आज हम राजनीतिक विज्ञान तथा समकालीन राजनीतिक संदर्भ वाला जो हमारा वीडियो छूटा हुआ था उसके दो वीडियोस अगले दो दिन हम पोस्ट करने वाले हैं। और साथ ही साथ हम कोशिश करेंगे, क्योंकि मेंस हो सकता है प्री का रिजल्ट आने के बाद में जल्दी कंडक्ट कराया जाए, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि एक दिन में हम लोग दो वीडियोस अपलोड करें ताकि आपका पॉल साइंस और आपका इकोनॉमिक्स वाला एरिया जल्दी से जल्दी कवर हो। आज हम लोगों ने जो क्वेश्चंस उठाए हैं वो बहुत ऑब्वियस टाइप के क्वेश्चंस हैं और उसमें कुछ करंट टॉपिक्स भी ऐड किए हुए हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है कि नीति आयोग की संगठनात्मक संरचना का उल्लेख कीजिए तथा बताइए कि योजना आयोग से यह किस प्रकार भिन्न है। सहकारी संघवाद की स्थापना में इसकी भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। ऐसे किसी भी क्वेश्चन में अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन आता है तो आप उसका फुल फॉर्म बताइए, अगर वो भारतीय संविधान में कहीं है तो उसका आर्टिकल और उससे रिलेटेड और उसका स्ट्रक्चर बता दीजिए कि उसमें कितने लोग हैं, क्या हैं। तो जैसे कि नीति आयोग का आपको पहले पूरा नाम देना है, फिर ये देना है कि उसकी स्थापना कब हुई, किस तरीके से हो, ये कैसा ऑर्गेनाइजेशन है, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से है या कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। फिर इसका संगठनात्मक संरचना, संगठनात्मक संरचना के लिए आप देखिए अच्छे नंबर लाने के लिए कोशिश कीजिए कि एक फ्लो चार्ट टाइप का बना दीजिए, सबसे ऊपर कौन आता है, नीचे कौन आता है, और उसको बहुत छोटे शब्दों में साइड में, जैसे आप लेफ्ट साइड में वो बनाए तो राइट साइड में आप जो है उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल बता दीजिए। जैसे प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं और एक उपाध्यक्ष होता है, एक सीईओ होता है, इसमें गवर्निंग काउंसिल होती है, रीजनल काउंसिल्स इसके अंदर शामिल हैं। तो ये सारा आपको जो है नीति आयोग का बेसिक स्ट्रक्चर आपको बताना है। इसका मेन क्वेश्चन स्टार्ट होता है अब कि योजना आयोग से नीति आयोग कैसे अलग है। योजना आयोग जो था वो अलग-अलग मंत्रालयों को तथा राज्यों को फंड का आवंटन करता था, जबकि नीति आयोग को इस प्रकार का कोई अधिकार नहीं दिया गया है। ये अधिकार वित्त आयोग साथ ही साथ में वित्त, जो हमारा वित्त मंत्रालय है, ये दो हैं, इनके हाथ में रखा गया है। वित्त आयोग जो है वो संवैधानिक अनुदान देता है या विधिक अनुदान देता है, और वित्त मंत्रालय जो है वो जो विवेकाधीन अनुदान है वो वित्त मंत्रालय के अधीन आते हैं। और पहले जो था विवेकाधीन अनुदान सारे के सारे जो हैं वो योजना आयोग के अंतर्गत आते थे, जिसको अब बंद कर दिया गया है। दूसरा ये कि योजना आयोग जो है उसके अंदर राज्यों की भागीदारी ना के बराबर होती थी, क्योंकि मोस्टली योजना आयोग में जो सेंट्रल लेवल पे काम करने वाले लोग जो होते थे वही लोग मिलकर के निर्णय लेते थे। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल जो है कोई भी नीति जब बन जाती थी तब उसके बाद में उसको बीच में लेकर के आया जाता था, और वो भी सिर्फ अप्रूवल के लिए, बहुत ज़्यादा उनको सलाह या परामर्श देने का अधिकार नहीं था। तो इसमें क्या है, जबकि नीति आयोग में राज्यों की भागीदारी कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा है। साथ ही साथ जैसे योजना आयोग जो था उसका कार्य सिर्फ ये था कि वो किसी योजना को बनाए और उसको दे दे, उसके बाद में उनका क्या क्रियान्वयन किया जा रहा है, उसका क्या क्रियान्वयन का मूल्यांकन कि कितना काम हुआ कितना नहीं हुआ, उसके ऊपर रिपोर्ट लेना करना, ये योजना आयोग का काम नहीं था। परंतु नीति आयोग जो है ये, ये न केवल योजनाएँ बनाने में हेल्प करता है राज्यों के साथ में मिलके, अपितु यह यह भी करता है कि कौन सी नीति का कितना क्रियान्वयन हुआ उसका रेगुलर बेसिस पर रिपोर्ट अपनी गवर्निंग काउंसिल और क्षेत्रीय परिषदों के सामने रखता है।
तो ये इसका कार्य क्षेत्र उसके कंपैरिजन में ज़्यादा है। दूसरा, योजना आयोग जो है वो टॉप टू बॉटम अप्रोच या टॉप टू डाउन अप्रोच को अपनाता था। मतलब ये कि केंद्रीय स्तर पर एक योजना बनाई जाती थी और उसको राज्यों को एग्जीक्यूशन के लिए या क्रियान्वयन के लिए दे दिया जाता था। परंतु अगर हम लोग नीति आयोग को देखें तो ये बॉटम टू टॉप की अप्रोच रखता है, जैसे कि राज्य सरकारें जो हैं उनको बहुत ज़्यादा से दिया गया है या बहुत ज़्यादा उनको अपना मत अभिव्यक्त करने का अधिकार दिया गया है नीति आयोग के अंतर्गत। साथ ही साथ जब राज्य सरकारें केंद्रीय योजना के अंदर योजना बनाना खत्म हो चुका है, बट स्कीम्स तो आती हैं गवर्नमेंट की अलग अलग, तो उन योजनाओं को जब बनाया जाता है तो राज्य सरकारें स्थानीय स्तर से अपनी जो स्थानीय सरकारें हैं उन सबसे एक फीडबैक लेकर के आती हैं ऊपर, वो अपना सजेशन देती हैं। हर राज्य के लिए अलग अलग उसकी ज़रूरतों के हिसाब से जो है अब बनाने की कोशिश की जा रही है। योजना आयोग जो है उसकी प्रवृत्ति एकात्मक थी, जबकि अगर हम लोग नीति आयोग को देखते हैं तो वो संघात्मक प्रवृत्ति पर आधारित है। एकात्मक का अर्थ ये होता है कि वही होल सोल बॉडी था, वही सब कुछ काम करता था, जबकि संघात्मक का अर्थ ये था कि राज्यों को बहुत ज़्यादा से मिला हुआ है, मतलब उनको बहुत ज़्यादा महत्व दिया गया है केंद्र के साथ साथ में। अब देखिए अगला इसमें ये पूछा है कि सहकारी संघवाद की स्थापना में नीति आयोग की क्या भूमिका हो सकती है। तो पहला मैं यहाँ लिखना मिस हो गई है, बट मेरे पिछले नोट्स में आप चेक कर सकते हैं, मैंने सहकारी संघवाद की परिभाषा दी है। तो ऐसा अगर कोई टॉपिक आता है जिसमें कोई टर्म आती है जैसे सहकारी संघवाद, तो पहले सहकारी संघवाद को आप डील कीजिए कि सहकारी संघवाद का अर्थ ये होता है कि एक राज्य जो केंद्र है वो शक्ति तथा वित्त का हस्तांतरण राज्यों की तरफ करे तथा राज्यों को स्वावलंबी तथा आत्मनिर्भर बनाने में अपना योगदान दे। दिस इज कॉल्ड सहकारी संघवाद, जिसके अंदर राज्य बहुत ज़्यादा कमज़ोर नहीं है, टोटली सेंटर के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, केंद्र पूरी तरीके से एक पिता की भूमिका में है कि वो अपने राज्य जो हैं उनको शक्तिशाली और वित्त प्रदान करने में ज़्यादा से ज़्यादा भूमिका निभाए, उन्हें आत्मनिर्भर बनाने का प्रयास करे। तो ये जो है नीति आयोग कैसे इसके अंदर रोल प्ले कर सकता है कि सबसे पहला तो ये कि केंद्रीय योजनाओं के निर्माण में राज्यों से सुझाव और परामर्श लिए जा रहे हैं। ये बात आपको सिर्फ ये नहीं कि लिख करके खत्म कर देना, आपको इसमें कुछ एग्जाम्पल्स देने होंगे। जब एग्जाम्पल देंगे तब एग्जामिनर को लगेगा कि हवाबाजी नहीं की आपने। जैसे कि जब नई एजुकेशन पॉलिसी का प्रारूप बनाया जाया गया, कृषि सुधारों का प्रारूप बनाया गया तो राज्यों की भूमिका उसमें ली गई। केंद्रीय योजनाओं की जब संख्या की कम की गई तो माननीय श्री शिवराज पाट चौहान जो हैं उनके नेतृत्व में एक कमेटी बनी थी जिसने ये सुझाव दिया, मतलब खुद राज्यों की कमेटी बनी थी। स्किल डेवलपमेंट पे राज्यों का उपसमूह बनाया गया है, एपीएमसी एक्ट जो में बदलाव के लिए राज्यों से परामर्श लिया गया है। तो अब क्या हो रहा है कि सेंट्रल लेवल पे कोई स्कीम बनाई जा रही है तो उसमें राज्यों को साथ लिया जा रहा है। साथ ही राज्यों, दूसरा पॉइंट क्या है कि राज्यों में प्रतिस्पर्धी संघवाद जो है उसको प्रोत्साहन दिया जा रहा है। प्रतिस्पर्धी संघवाद जैसी टर्म आप अगर डालेंगे ना तो उसको लगेगा कि आप कुछ नया लेकर के आए हैं। प्रतिस्पर्धी संघवाद में समझाती हूँ, इसका अर्थ ये होता है कि एक राज्य दूसरे राज्य के साथ या एक क्षेत्र दूसरे क्षेत्र के साथ प्रतिस्पर्धा करे खुद को बेहतर बनाने के लिए। मतलब एक कंपटीशन हो कि अच्छा तुम्हारे यहाँ लिटरेसी रेट इतनी है, देखो मैं तुमसे बेहतर करके दिखाता हूँ। तो एक प्रतिस्पर्धी संघवाद की स्थिति आए, साथ ही साथ में एक राज्य में अगर आप देखते हैं कि उस राज्य ने ये स्कीम चलाई, उसके यहाँ बहुत अच्छा किया, मेरे राज्य में भी ऑलमोस्ट ये सिचुएशन है, तो मैंने उस राज्य की स्कीम को अपने राज्य में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की। तो ये होता है प्रतिस्पर्धी संघवाद। इसके एग्जाम्पल्स जैसे कि एक राज्य में कोई अगर अच्छी योजना संचालित हो रही है तो उसको या तो दूसरा राज्य भी अपना ले, क्योंकि नीति आयोग में सबके बीच में डिस्कशन होगा, या फिर केंद्रीय स्तर पर उसको लागू किया जाए। इसके दो एग्जाम्पल्स मैंने दिए हैं कि ग्राम ज्योति योजना जो प्रधानमंत्री जी ने शुरू की थी वो पहले गुजरात सरकार में चलती थी, वहाँ उसने बहुत अच्छा परफॉर्म किया, बहुत अच्छे उसके रिजल्ट रहे, तो उसको केंद्रीय स्तर पर लागू किया। ऐसी ही एक ग्राम स्वरोजगार योजना है जो मध्य प्रदेश सरकार की थी, जिसको बाद में राष्ट्रीय स्तर पर लागू किया गया है। तीसरा है कि राज्यों में नवोन्मेष और नवाचार को बल देता है ये, जिससे कि राज्य ज़्यादा विकास की तरफ जाते हैं। जैसे नई इलेक्ट्रिक वाहन नीति जो है उसको बनाने में राज्यों से हेल्प ली गई, अटल इनोवेशन मिशन लेकर के आए, अमृत मिशन लेके आए, ज्ञान मिशन लेकर के आए। साथ ही साथ में पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण के लिए राज्यों के साथ में मिलकर एक एक्शन प्लान बनाया जा रहा है जिसको ब्रीद कहा है। तो ये क्या है कि राज्यों के साथ में मिल करके नीति आयोग काम कर रहा है ताकि इनोवेशन हो, नए तरीके से हम लोग एक्शन प्लान्स बनाएं चीज़ों को डील करने के लिए। दूसरा कि देखिए, राष्ट्र और राज्यों के लिए ये एक रणनीति भी दे रहा है। इसका जैसे कि हम पहले जानते हैं कि योजना आयोग के बाद से योजनाएं बनाना बंद हो गया है, परंतु एक रणनीति बनाई जा रही है जिस, जिसमें जिस रणनीति को उन्होंने strategy for new India at the 75, मतलब 75 साल जब हमारी आज़ादी को पूरे होंगे तब हम कैसे भारत की कल्पना करते हैं, उसके लिए हमको रणनीति बनानी है। उसका एक डॉक्यूमेंट इन लोगों ने थोड़े दिनों पहले ही जारी किया है। यही कारण है कि मैंने जो है नीति आयोग को अपने प्रश्न के अंदर, मतलब नीति आयोग के ऊपर एक प्रश्न बनाया है। एक जो एक उन्होंने राज्यों को खुद भी बनाया है भारत के लिए, और एक राज्यों को भी कहा है कि वो 15 साल का रोड मैप, 7 साल का विजन और 3 साल का रोलिंग प्लान जो है वो अपनी अपनी रणनीति की आप अपने स्टेट को कहाँ देखते हैं और अपने स्टेट की क्या भूमिका देखते हैं भारत जब 75 साल का होता है तब, तो वो सारा जो है उन लोगों ने मांगा है अलग-अलग स्टेट्स के साथ में। दूसरा ये कि ये डेटा कलेक्ट करता है, ज़्यादा से ज़्यादा आंकड़े अगर आपके पास में होंगे तो आप ज़्यादा अच्छे तरीके से जो है कोई भी स्कीम बना सकेंगे या कोई भी काम को इम्प्लीमेंट अच्छे तरीके से कर पाएंगे। जैसे कि देखिए एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स की लिस्ट बताई, जिसमें ये बताया कि भारत के 100 ऐसे डिस्ट्रिक्ट्स जिनके अंदर ये सब पोटेंशियल है कि वो बहुत आगे जा सकते हैं, तो उसके लिए उन्होंने ये भी बताया है कि ये एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं और ये भी बताया कि इस डिस्ट्रिक्ट को आगे लेके जाने के लिए क्या किया जा सकता है। जनता से विचारों मंगाए जा रहे हैं और जैसे कि देखिए मेल नरिशमेंट पे बेस्ड उनका डेटा मांगा जा रहा है, लोगों मतलब अलग-अलग स्टेट से इकट्ठा किया जा रहा है, women literacy, maternal mortality rate के ऊपर डेटा इकट्ठा किया जा रहा है। तो इस तरीके से नीति आयोग जो है वो सम, अ, सहकारी संघवाद के अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है वो सबरीमाला से रिलेटेड है।
सबसे पहला प्र, इसमें प्रश्न ये है कि सबरीमाला विवाद क्या है, बताइए किस प्रकार महिलाएं सामाजिक अपवंचनाओं से ग्रसित हैं, महिलाओं के सशक्तिकरण हेतु संविधान के प्रावधानों का उल्लेख कीजिए तथा बिहार सरकार द्वारा महिला सशक्तिकरण हेतु किए गए प्रयासों की व्याख्या कीजिए। मैंने लॉन्ग क्वेश्चंस इसलिए दिए हैं क्योंकि आपको कहीं भी पॉल साइंस या इकोनॉमी के पोर्शन में शॉर्ट क्वेश्चंस नहीं मिलते हैं। Bpsc बहुत लॉन्ग क्वेश्चन पूछती है जान पूछ करके, ताकि वो आपको चेक कर सके। चलिए, सबसे पहला तो ये कि आपको सबरीमाला के बारे में बताना है। तो सबरीमाला क्या है? केरल के पट्टानमथिट्टा जिले के अंदर अय्यप्पन देवता जो है उनका मंदिर है ये। और ये क्या है कि एक ब्रह्मचारी देवता हैं, इसी कारण रजस्वला महिलाएं या 15 से 50 वर्ष की जो महिलाएं हैं उनका मंदिर, मंदिर में प्रवेश निषिद्ध है। इसका कारण ये है कि उनको ये लगता है कि जो महिलाएं हैं वो इस, इस आयु वर्ग की महिलाएं जो होती हैं वो अपवित्र होती हैं, उनसे जाने से मंदिर जो है वो अपवित्र हो जाएगा। और इसका बहुत लंबे समय से उदारवादी लोग जो हैं वो विरोध कर रहे थे। उच्चतम न्यायालय ने सबरीमाला में महिलाओं के एंट्रेंस, एंट्रेंस के ऊपर जो रोक लगी हुई थी उसको हटा दिया है। इसमें आपको एक डेटा देना पड़ेगा कि 1991 में जो है केरल उच्च न्यायालय ने केरल हिंदू सार्वजनिक पूजा स्थल नियम 1965 के आधार पर इस पर रोक लगाई है। इससे पहले महिलाएं कभी-कभार जाती थी अंदर, परंतु 1991 के बाद में बिल्कुल ही जाना उनका बंद कर दिया गया है। ये उन्होंने पूछा है कि सबरीमाला विवाद क्या है, ये आपको पूरा देना है। इसमें आपको ये जैसे एंडिंग करनी है तो ये बोलना कि ये जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया है उसमें महिलाओं के प्रवेश को, ये इसका एक प्रतीकात्मक महत्व है जिसमें महिलाओं की अपवित्रता जैसे अवैज्ञानिक विचार पर प्रहार किया है और महिलाओं की दशा सुदृढ़ करेगा ये मनोवैज्ञानिक स्तर पर। चलिए, इसमें अगला इस पोर्शन ये है कि किस प्रकार महिलाएं सामाजिक अपवंचन से और, और ज़्यादा ग्रसित हैं, और एग्जाम्पल्स पूछे हैं। तो इसमें आपको लिखना है कि ये एकमात्र उदाहरण नहीं है, भारत की सामाजिक व्यवस्था इन जनरल जो पितृसत्तावाद है उसके कारण महिलाएं जो हैं वो हमेशा दोयम दर्जे की नागरिक रही हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल्स आप बहुत आसानी से दे सकते हैं, एक एक दो दो लाइन में लिखना है आपको, जैसे पर्दा प्रथा, ट्रिपल तलाक, कन्या भ्रूण हत्या, शिक्षा और, और घरेलू हिंसा से रिलेटेड दहेज प्रथा, matter high maternal mortality rate जो है, अल्प पोषण की समस्या उनके लिए। तो ये सारे एग्जाम्पल्स आप दो दो तीन तीन एक एक दो दो लाइन में लिखेंगे तो हो जाएगा। अगला इसका पोर्शन है कि भारतीय संविधान में महिलाओं के सशक्तिकरण के हेतु क्या प्रावधान किए गए हैं। तो जैसे समानता के अधिकार के अंतर्गत बोला गया है कि लिंग आधार पर कोई विभेद नहीं किया जाएगा। और दूसरा ये कि अनुच्छेद 21 के अंदर महिलाओं को गरिमा में, जो महिलाओं की गरिमा है उसका ध्यान रखने के लिए बोला है, ऐसा कोई बात नहीं की जानी चाहिए जिनसे उनकी गरिमा को ठेस पहुंचे। अनुच्छेद उनचालीस जो है उसका डी जो है उसके अंदर समान कार्य के लिए समान वेतन देने की बात की है महिलाओं को। उनचालीस ई में महिलाओं के स्वास्थ्य एवं क्षमता के विकास की बात की है। चालीस में पंचायत जो पंचायती राज व्यवस्था है उसके आधार पर चालीस व अनुच्छेद जब इम्प्लीमेंटेशन हुआ है तो 243 के अंतर्गत महिलाओं को आरक्षण दिया गया है।
अनुच्छेद बयालीस में मातृत्व लाभ और कार्य के मनोचित दशा के बारे में बात की गई है। 44 में कॉमन सिविल कोड की बात की गई है। इसमें आप ट्रिपल तलाक को या जो पहले मैंने आपको सारे मुद्दे बताए थे, इद्दत की अवधि वाला और महिलाओं को उत्तराधिकार वाला, वो सारे आपको ऐड करने हैं। और साथ ही साथ में अनुच्छेद 45 में निःशुल्क प्रारंभिक शिक्षा की बात की है, जो महिला हो चाहे पुरुष हो सभी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो इसके अलावा अगर आपको और भी एग्जाम्पल्स, मैंने बस शॉर्ट में एग्जाम्पल्स दिए, और भी याद हो तो वो सारे आप इसके अंदर लिखिए। ये फैक्चुअल सेक्शन है क्वेश्चन का और इसमें जितना ज़्यादा आप आंसर देंगे उतने ज़्यादा आपको नंबर मिल जाएँगे। अब अगला है कि बिहार सरकार ने क्या-क्या प्रयास किए हैं। तो सात निश्चय योजना के अंतर्गत महिलाओं को स-, अ, सरकारी वो आर-, आरक्षण वाला जो पोर्शन है उसमें 35% आरक्षण दिया गया है। स्थानीय निकायों में 50% आरक्षण है। साथ ही साथ में नवीन औद्योगिक निवेश संवर्धन, संवर्धन नीति है, उसमें हर जिले में उद्यमिता संस्थान महिलाओं के लिए स्थापित करने की बात की गई है। और लोहिया स्वच्छ बिहा-, अ, बिहार अभियान जो है या शहरी शौचालय निर्माण अभियान जो है उसके अंतर्गत शौचालय निर्माण की बात की, जो महिलाओं की गरिमा जो है उसको बनाए रखने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। जयप्रभा जननी शिशु आरोग्य एक्सप्रेस चलाई है महिलाओं के लिए। मुख्यमंत्री संवासिनी विवाह योजना की चलाई गई है। प्रसूति लाभ दिया जा रहा है। मद्य निषेध किया गया है जो शराब के ऊपर बैन किया गया है। अ, लक्ष्मीबाई सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना चलाई जा रही है। बाल विवाह और दहेज प्रबंधन ऐप लेकर के आए हैं। अक्षरांचल योजना है। तो ये जो है फैक्चुअल डेटा मैंने सारा दिया है, आपको और स्कीम्स याद हैं और डालिए और 5 से 6 पेज का आंसर आप लिखिए, पाँच साढ़े पाँच पेज में बहुत अच्छा आंसर इसका आपका कंप्लीट हो जाएगा। मैं कोशिश कर रही हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको बड़े क्वेश्चंस दें और इस तरीके से उसको बांटें कि आपको आंसर्स लिखना आए। चलिए अगला ये है, अगला मैंने जो नया सामाजिक और शैक्षणिक आधार पर पिछड़े वर्गों के लिए आयोग बना है, ये इस बार के लिए इसलिए भी इम्पोर्टेंट हो सकता है क्योंकि ये सिक्सटी थर्ड Bpsc का मेंस होने के बाद में फाइनली पास हुआ है लोकसभा राज्यसभा दोनों में, और अंतिम रूप से एक संवैधानिक बॉडी बना है। तो हो सकता है कि इसके ऊपर आपसे एक प्रश्न जो है वो पूछ लिया जाए। चलिए, तो सबसे पहला तो ये कि इसके, अ, संरचनात्मक ढांचे का उल्लेख कीजिए और बताइए कि यह किस प्रकार पिछड़े वर्ग के कल्याण में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। तो सबसे पहला तो ये कि 123वां संविधान संशोधन विधेयक था और 103वां एक्ट है जो पास होकर के संविधान के अंदर जुड़ा है। इसके अंतर्गत एक नया अनुच्छेद 338 बी जोड़ा गया है जो सामाजिक तथा शैक्षणिक पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन किया गया है उसके लिए है। इसकी, इसका जो थोड़ा सा आप बैकग्राउंड देंगे कि जैसे मंडल आयोग की सिफारिश तथा इंदिरा साहनी वाद के उपरांत 1990 के दशक में पहली बार इसको ओबीसी कमीशन के आधार पर, अ, स्थापित किया गया था, पर इसको संवैधानिक दर्जा प्राप्त नहीं था। वर्तमान में जो नया बनाया है उसको संवैधानिक दर्जा प्राप्त है। इसमें टोटल 5 सदस्य हैं। जो संगठन मैंने आपको यहाँ डिटेल में दिया है, ये, ये नोट्स आप Bpsc अड्डा की साइट पे, अ, हम लोग अपलोड करेंगे, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं।
इसकी आवश्यकता क्यों है? वर्तमान समय के अंदर लगभग 5013 ऐसी जातियाँ हैं जो सामाजिक या शैक्षणिक रूप से पिछड़े हुए के रूप में केंद्रीय सरकार की सूची के अंतर्गत हैं। इसके अंतर्गत मेन बात यह है कि इतनी ज़्यादा संख्या में होने के बाद भी लोग डिमांड कर रहे हैं कि नई जातियाँ जो हैं उनको ऐड किया जाए। तो इसके ऊपर एक स्थायी संवैधानिक संस्था होना ज़रूरी है जो रेगुलर बेसिस पे ये काम करे, ना कि दशक में एक बार इसके ऊपर निर्णय लिया जा रहा है। दूसरा ये कि ये जो लंबी सूची आ रही है राज्यों की या केंद्र की, इसमें देखिए बहुत सारी जातियाँ ऐसी हैं जो बहुत संपन्न हैं तो भी इस लिस्ट में हैं और बहुत सारी जातियाँ ऐसी हैं जो बहुत अधिक विपन्न हैं तो भी इस लिस्ट में नहीं है। दूसरा ये कि देखिए शिक्षा और रोजगार में जो इनको 27 प्रतिशत का आरक्षण दिया गया है, इसका अगर वास्तविक स्थिति देखें तो ये शिक्षा में यह मात्र 15 प्रतिशत ही उनको लाभ मिल पा रहा है और रोजगार में 12 परसेंट और कुछ कुछ राज्यों में 10 परसेंट से भी नीचे है ये आंकड़ा। इसका मुख्य कारण ये है कि जो कानून बनाए जा रहे हैं उनका इम्प्लीमेंटेशन ठीक से नहीं हो रहा है, इसलिए हमको आवश्यकता है या इन इन क्षेत्रों में ये महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। दूसरा ये कि देखिए ओबीसी के अंतर्गत मात्र हिंदू ही नहीं आते हैं, इसमें मुस्लिम्स, ईसाई, पारसी समुदाय की भी जो पिछड़ी हुई जातियां हैं उनको भी शामिल किया जाना चाहिए और उसके ऊपर विधिवत व्यवस्था की जानी चाहिए। दूसरा ये कि देखिए क्रीमी लेयर का प्रावधान जो है, आर्थिक अर्थव्यवस्था बहुत तेजी से बदलती है, इन्फ्लेशन हो रहा है, तो क्रीमी लेयर का प्रावधान जो है उसमें समय समय पर रेगुलर बेसिस पर बदलाव किया जाना चाहिए। परंतु अगर आप एक स्थायी ऐसा ऑर्गेनाइजेशन नहीं बनाएंगे तो उसके अभाव में आप कैसे काम कर पाएंगे, कैसे रेगुलर बेसिस पे इसमें कोई भी चेंज किया जाएगा। दूसरा ये कि देखिए जो आरक्षण है वो 27 प्रतिशत ओबीसी में सभी को दे दिया गया है, तो इसके लिए आवश्यक क्या है कि ओबीसी का भी सब कैटेगराइजेशन किया जाए, जैसे उसके अंदर उप श्रेणियां बनाया जाए, पिछड़ा, अधिक पिछड़ा और अत्यधिक पिछड़ा। इसमें जो 27 परसेंट है उसके आरक्षण को भी ऐसे ही तोड़ा जाए कि अति पिछड़ों को सब सबसे अधिक 27 परसेंट का मिले, उसके बाद वालों को कम और सिर्फ पिछड़े लोगों को कम आरक्षण मिले। तो इस आधार पर सब कैटेगराइजेशन भी करना जरूरी है, जो यही कर सकता है एक जो ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है। इनकी पॉपुलेशन 41 परसेंट है, परंतु इनको आरक्षण मात्र 27 प्रतिशत दिया है, जिसका भी एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो सक्षम जातियां जो हैं उनको मिल जाता है। साथ ही इनके विरुद्ध अगर इनके अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है या इनका उत्पीड़न हो रहा है तो उनके लिए अलग संगठन नहीं था। इससे पहले अनुसूचित जाति आयोग जो है उन्हीं पे कंप्लेन किया जा सकता था, परंतु अब ये जो है इसके लिए एक अलग आयोग बनाने की आवश्यकता थी। और अगर प्रश्न जब ये आएगा ना कि ये किस तरह भूमिका निभा सकता है, तो यही सारे को आपको पॉजिटिव में लिखना है कि इनके लिए सब कैटेगराइज करेगा, साथ ही साथ में देखिए उनके उत्पीड़न के संबंध में अपील की, की जा सकती की जा सकेगी, इसमें अन्य जाति के भी जोड़े जा सकेंगे। तो आपको इसी को पॉजिटिव में लिखना है। मैंने ये लिखा है कि इसकी जरूरत क्यों है, आप इसको यूं कर दीजिएगा कि आने के बाद ये क्या-क्या रोल प्ले करेगा, इसको क्या-क्या काम दिए गए हैं कि देखिए लिस्ट में अगर किसी को शामिल करना है या बाहर करना है तो उसका उत्तरदायित्व तो इसके पास है। दीवानी कानून की शक्तियां दी गई हैं इसको, इसके इन जो ओबीसी वर्ग के लिए कानून बनाए गए हैं, अगर उनका उल्लंघन किया जाता है तो उसके संबंध में इसको अधिकार दिए गए हैं कोई भी निर्णय या कार्रवाई करने के। राज्य सरकारों से ये ओबीसी वर्ग या शैक्षणिक सामाजिक रूप से पिछड़ा वर्ग है उसके लिए रिपोर्ट मांग सकता है कि उनकी क्या दशा है। क्रिमिनल लेयर का समय समय पर निर्धारण हेतु सरकार को परामर्श दे सकता है। तो ये सारे एग्जाम्पल्स जो थे वो ओबीसी के हैं। ये इंपॉर्टेंट हो सकता है इस बार के लिए क्योंकि ये नई संवैधानिक बॉडी बनी है बहुत लंबे समय के बाद कोई। चलिए अगला प्रश्न मैंने इसलिए लिया है क्योंकि अभी अभी पुलवामा में जो अटैक हुआ उसके बाद में बहुत सारे लोग अपने ही देश के विरोध में बहुत ज़्यादा अपने ही देश का, अपने ही सेना का विरोध कर रहे हैं। और इस समय जो है इन सब कारणों से जो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है उस अधिकार के ऊपर एक क्वेश्चन मार्क लगाया जा रहा है। इसलिए मैंने जानबूझ करके अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता वाला टॉपिक उठाया है कि संभव है जो, और देखिए जो लोग उनका विरोध कर रहे हैं वो भी कहीं ना कहीं जो है वो एक सामान्य भाषा जो है उसको त्याग रहे हैं, गलत तरीके से सोशल मीडिया के ऊपर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं उन लोगों का। तो एक तरीके से अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर बहुत डीप डिबेट होने की ज़रूरत है। पिछले वर्ष हम लोग अगर देखते हैं तो पद्मावत मूवी का जिस तरीके से विरोध हुआ, ये एक तरीके से अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के विरोध में ही था। तो ये सारे एग्जाम्पल्स जो हैं इनके कारण मुझे ऐसा लगता है कि इस बार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर क्वेश्चन पूछा जाना चाहिए। तो मैंने प्रश्न बनाया है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से आप क्या समझते हैं, बताइए कि संविधान का अनुच्छेद उन्नीस एक ए के आधार पर क्यों यह लोकतंत्र का मूल आधार है तथा इस अधिकार पर युक्तियुक्त निर्बंधन का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए। तो सबसे पहले अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को हम बताते हैं कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद उन्नीस एक ए में प्रदान की गई है। इसका उद्देश्य है कि देश का हर नागरिक अपनी भावनाओं को बिना किसी भय या दबाव के कह सके। आपको इस टाइप के किसी भी प्रश्न में, जैसे धर्मनिरपेक्षता से आप क्या समझते हैं अभिव्यक्ति, तो आप प्रॉपर उसका एक डेफिनेशन नहीं आता है तो अपने मन से जैसा आता है एक बार लिखने की कोशिश कीजिए। दूसरा ये कि इसको लोकतंत्र का मूल आधार क्यों कहा जा सकता है। मैं आपको पॉइंट्स दे रही हूँ, आपको ये चीज़ें पॉइंट में बिल्कुल नहीं लिखनी है, आपको पैराग्राफ वाइज लिखनी है। एक पॉइंट लिखने के बाद अगला पॉइंट लिखते हैं तो आप उस लाइन को छोड़ के अगली लाइन से स्टार्ट कीजिए। चलिए, सबसे पहला तो ये है कि जब व्यक्ति अभिव्यक्ति की उसको स्वतंत्रता होती है तो वो सरकार से क्या मांग अपनी रखना चाहता है वो जो है वो खुले तौर पर अभिव्यक्त कर सकता है। दूसरा ये कि ये राज्य और जनता के बीच के अंतराल को कम करता है कि अगर मान लीजिए किसी राज्य के अंदर कोई राज्य सरकार है वो किसी एक धर्म विशेष, जाति विशेष के साथ का उत्पीड़न कर रही है और वो लोग अगर खुल करके बाहर आते हैं तो ऐसी स्थिति में केंद्र सरकार, मानवाधिकार आयोग सब लोग बीच में इंटरवीन करेंगे। साथ ही सरकारों को ये पता चलेगा कि उनकी जनता उनसे क्या उम्मीद रखना चाहती है। तो ये सारी जो है कि सरकारों और जनता के बीच में जो है अंतराल को कम करती है। सरकारी योजनाएँ जो है उनका फीडबैक सरकार तक पहुंचाती है। जैसे कि जो सरकार ने उज्ज्वला योजना चलाई है जिसके अंतर्गत एलपीजी दी जा रही है, तो इसका फीडबैक कितना अच्छा रहा ये जन सरकार को पता चलेगा जब लोगों के पास अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता होगी। किसी महिला के पास गैस का सिलेंडर पहुंचा, उसने सरकार को thank you बोला, तो ये एक तरीके से गवर्नमेंट को फीडबैक भी देता है कि उसकी योजनाएं कैसे काम कर रही हैं। दूसरा है कि जनता के अंदर अगर किसी भी प्रकार का असंतोष होता है तो उसको दूर करने में ये भूमिका निभाता है। नवीन विचारों का, नवीन विचारधाराओं का उदय होता है। देखिए, जब उन्नीस सौ सॉरी दो हज़ार तेरह चौदह के अंदर जो अन्ना हजारे जी का आंदोलन हुआ था तो उसके अंदर अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता थी, इसीलिए वो आंदोलन करने या विरोध प्रदर्शन का लोगों को अधिकार भी मिला। और उसी विरोध प्रदर्शन से देखिए एक नवीन राजनीतिक दल का उदय हुआ, एक नवीन विचारधारा का, आम आदमी की विचारधारा का जो है वो उदय हुआ। तो ये सब क्या है कि आपको अभिव्यक्ति की विचार आज़ादी होगी तब ना नवीन विचारधारा, नवीन विचार उभर करके आएंगे। दूसरा कि भारत एक बहुलवादी लोकतंत्र है। बहुलवादी का मतलब होता है कि किसी एक धर्म, जाति, संप्रदाय का अधिकार नहीं है इसके ऊपर, हर एक जाति संप्रदाय सबका अपना अपना कॉन्ट्रीब्यूशन और रोल है। तो अगर आप अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता देते हैं तो वो बहुलवादी लोकतंत्र के वास्तविक अर्थों में जो है वो धरातल पर आने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। दूसरा ये कि एक राजनीतिक दल या उससे संबंधित लोग अपने जो राजनीतिक विचारधारा, मैनिफेस्टो जो है उसका प्रचार प्रसार भी इसी के माध्यम से करते हैं कि उनके पास अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। तो ये सारे रीजंस जो हैं ये बताते हैं कि क्यों अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जो है वो लोकतंत्र का मूल आधार है। अब इसके दूसरे सेक्शन जो है ये है कि युक्तियुक्त निर्बंधन का मूल्यांकन करना है, मतलब इसके पॉजिटिव नेगेटिव दोनों बताने हैं। तो युक्तियुक्त निर्बंधन आप सबसे पहले बताएंगे कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार जो है वो निरपेक्ष नहीं है। अनुच्छेद उन्नीस दो एक के अंतर्गत जो है राज्य की सुरक्षा, विदेशी राज्यों से संबंध, लोक व्यवस्था, शिष्टाचार, न्यायालय की अवमानना, अपराध के उद्दीपन आधार पर युक्ति युक्त निर्बंधन लगाया है। युक्ति युक्त का मतलब ये होता है कि जेन्युइन होना चाहिए, ये नहीं कि आप रेंडमली कुछ भी लगा देंगे, मतलब उसके पीछे कोई ठोस कारण होनी चाहिए तभी आप युक्ति युक्त निर्बंधन लगा सकेंगे। तो युक्ति युक्त निर्बंधन लगाने की आवश्यकता क्यों हुई कि सबसे पहला तो ये कि आपको अगर आप दे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर नियंत्रण या निर्बंधन नहीं लगाएंगे तो ये देशद्रोह को भी भड़का सकता है। जैसे कि देखिए सैनिकों की हत्या का जश्न मनाया जा रहा है और भारत तेरे टुकड़े होंगे जैसी बातें की जा रही हैं, तो अगर आप देश के ही विखंडन की बात कर रहे हो, जो देश आपको आश्रय दे रहा है, आपको रोजगार दे रहा है, आपको शिक्षा दे रहा है, आपको एक सुरक्षा दे रहा है, आप उसी के विखंडन की कामना करते हो, तो ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की कैटेगरी में नहीं आता। दूसरा ये कि अगर आपको अति अतिरेक हो जाएगा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का, तो आप देखिए अलगाववाद की बात करेंगे, जैसे आज कश्मीर में हो रही है, वो अपने ही राष्ट्र से अलग होना चाह रहे हैं, क्यों? क्योंकि उनको उनको विशेष दर्जा दिया गया है। खालिस्तान की मांग जो है, जो सिख क्षेत्र सिखों के लिए अलग एक देश की मांग की जा रही है खालिस्तान के रूप में। तो ये सब क्या है? ये एक अलगाववाद को भी प्रेरित करेगा अगर आप नियंत्रण नहीं रखेंगे, किसको क्या बोलने देने की स्वीकृति है उस वो नहीं दे, देखेंगे आप तो ये अलगाववाद को भी प्रेरित करेगा। साथ ही साथ में देखिए, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के नाम पे लोग राष्ट्रीय प्रतीकों का, ध्वज का, संविधान का सम्मान करते हैं तो ये भी बिल्कुल भी एक्सेप्टेबल नहीं है। नक्सलवाद को लोग समर्थन करते हैं, एक तरफ हमारे सैनिक मर रहे हैं, सीआरपीएफ जवान मर रहे हैं, और दूसरी तरफ लोग नक्सलवादियों के समर्थन में खड़े हो जाते हैं, कैंडल मार्च करते हैं। दूसरा कि देखिए, धार्मिक और जातीय आधार पर घृणा जो है वो फैलाते हैं लोग कि जैसे अगर आप ये कंट्रोल नहीं करेंगे कि कोई इंसान क्या बोलेगा तो वो लोग एक धर्म दूसरे धर्म के विरोध में जहर उगलेंगे और सांस्कृतिक सौहार्द जो है हमारे देश का वो जो है वो खटाई में पड़ सकता है इन सब चीज़ों से। तो ये सारे रीजंस हैं कि हमें युक्तियुक्त निर्बंधन की आवश्यकता है। परंतु इसके साथ समस्या क्या है युक्तियुक्त निर्बंधन के साथ में कि देखिए, कई बार जो है ये निर्बंधन जो है वो व्यक्ति की, लोगों की आवाज़ को दबाने से भी संबंधित हो जाता है। जैसे कि पिछले साल अगर हम लोग देखते हैं तो लिपस्टिक अंडर माई बुर्का या फिर जो पद्मावत मूवी आई थी, क्या बहुत छोटी छोटी बातों पर फिल्मों का विरोध शुरू कर देते हैं लोग। साथ ही देखिए, जो लोग आपकी विचारधारा से अलग विचार रखते हैं, आप उनकी ट्रोलिंग करते हैं, उनका अपमान करते हैं, सोशल मीडिया पे उनके लिए अपशब्दों का प्रयोग करते हैं लोग। युक्ति युक्त निर्बंधन जो है इसका दुरुपयोग कैसे किया जाता है? यही सारे रीजंस है ना कि आप खुद तो सामने वाले को बोलने नहीं देना चाहते और आप जो है उनको ट्रोल करते हो, उनके विचार। अगर सामने वाले को विचार, अगर आपको अपने विचार रखने का अधिकार है तो सामने वाले को भी अपने विचार रखने का अधिकार है। दूसरा ये कि देखिए, जो आईपीसी की धारा 224 एक है वो देशद्रोह से संबंधित है और कई बार ऐसा होता है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को भी देशद्रोह की कैटेगरी में डाल करके जो है वो रोकने की कोशिश की जाती है। इसके एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि उन्नीस सौ सॉरी 2014 में, ये 2014 के स्टार्टिंग की बात है, झारखंड के आदिवासियों के द्वारा उनका विस्थापन हुआ क्योंकि उनकी ज़मीन को जो है वो किसी माइन के लिए यूज़ कर लिया गया, तो उसका विरोध किया गया तो उनके ऊपर देशद्रोह की धारा लगा दी गई। कुडनकुलम का विरोध करने वालों के ऊपर देशद्रोह की धारा लगा दी गई। यहाँ तक कि बिहार का एक एग्जाम्पल है जिसमें केदारनाथ वाद जो था उसमें पता चलता है जो कि गवर्नमेंट के अगेंस्ट में बोलने तक पे उस पर देशद्रोह की धारा लगा दी गई थी। तो और कई बार ऐसा होता है कि राजनीतिक दमन के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, किसी ने आपके विरोध में कुछ कहा तो उसको अरेस्ट करके जेल में डलवा दिया कि इसने तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का जो है वो दुरुपयोग किया है। तो ये सारे रीजंस आपको दिखाई देते हैं कि युक्तियुक्त निर्बंधन जो है उनका किस प्रकार दुरुपयोग किया जाता है। साथ ही देखिए, इसका एंडिंग आपको एक बैलेंस्ड तरीके से करना है कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता इसलिए आवश्यक है क्योंकि लोकतंत्र के अंदर हर इंसान अपनी बातों को कह सके, ज़्यादा से ज़्यादा समावेशी बनाया जा सके उसको। परंतु इसके ऊपर नियंत्रण इसलिए आवश्यक है कि हमारा जो एकता वाला जो राष्ट्र है, जो कई संस्कृतियों, कई विचारों, कई धर्मों के साथ में मिल करके जुड़ा है, इसकी एकता और अखंडता पर किसी भी प्रकार की आंच ना आ पाए। तो इसको आप थोड़े अच्छी सुंदर भाषा के अंदर लिखिए। इसके ये आज का हमारे टॉपिक्स जो हैं वो कंप्लीट हो रहे हैं। मैं आपको ये बोलूँगी कि आप रात तक का वेट कीजिए, हम लोग इकोनॉमिक्स की वीडियो जो है वो कोशिश करेंगे आज ही अपलोड कर दें, और जितना हो सकेगा हम अपने जो आपको नोट्स प्रोवाइड करने की स्पीड है उसको फास्ट करने की कोशिश करेंगे, ताकि एग्ज़ाम से एक महीने पहले जो है आपका जो हिस्ट्री, इकोनॉमी, पॉलिटी मतलब स्टेट्स के अलावा बाकी जितना पोर्शन आता है वो आपका कंप्लीट हो गया हो। आपके कोई भी सुझाव है या कोई स्पेशल टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। Thank you.